ओबीसी जातिवार जनगणना नहीं करने की बात कहकर सुप्रीम कोर्ट में ओबीसी समुदाय को 50 प्रतिशत से ऊपर ओबीसी समुदाय को उनके संवैधानिक अधिकारों का अधिक हक भाजपा शासित केंद्र सरकार द्वारा वंचित किया गया। इसके चलते वंचित बहुजन आघाड़ी की ओर से शहर अध्यक्ष रवि शेंडे के नेतृत्व में आज संविधान चौक पर विरोध प्रदर्शन किया गया। इस दौरान केंद्र सरकार के खिलाफ जमकर नारेबाजी भी की गई है। भारत के संविधान की पूरे विश्व में एक मिसाल दी जाती है। डॉक्टर बाबा साहेब आम्बेडकर इस संविधान के रचयिता है। सभी जाति, धर्म, पंथ के लोगों को उनके संवैधानिक अधिकार मिले, इसके लिए संविधान में काफी महत्वपूर्ण बातों का जिक्र है, जिसमें ओबीसी को न्याय देने के लिए उन्हें मतदान करने के लिए तथा भारतीय चुनाव में उम्मीदवार खड़ा करने की आजादी दी गई है। लेकिन अफसोस कि भाजपा अपने दाव पेश कुछ इस कदर खेल रही है जिससे ओबीसी के लोगों को चुनाव में खड़ा होने के लिए कई दिक्कतों का सामना करना पड़ रहा है। सुप्रीम कोर्ट ने ओबीसी का इंपीरियल डेटा केंद्र सरकार को मांगा है, जिसे केंद्र सरकार ने मनाही की है। भाजपा द्वारा ओबीसी का दायरा कम करने की कवायद की जा रही है, ऐसा आरोप लगाते हुए वंचित बहुजन आघाड़ी के पूर्व संयोजक इन्होंने बीसीएन समक्ष जानकारी साझा की है।
केंद्र सरकार ने सुप्रीम कोर्ट में दिया। उस हलफनामे में उन्होंने कहा कि हम ओबीसी की जात न्याय जनगणना नहीं कर सकते। दूसरी बात, जो इंपीरिकल डाटा है वो इंपीरिकल डाटा टेक्निकली और एडमिनिस्ट्रेटिवली फॉल्टी है, उसमें बहुत सारी गलतियां हैं, तो वो डाटा हम दे नहीं सकते। अच्छा, दूसरी बात उन्होंने ये कहा कि सबसे बड़ी बात मैं आपको बताता हूँ, सुप्रीम कोर्ट हमको ये डायरेक्शन न दे। देखो, सुप्रीम कोर्ट हमको ये डायरेक्शन न दे कि हम socio socio economical caste census करें। ऐसा भी उन्होंने कहा कि हमको ऐसी डायरेक्शन न दे सुप्रीम कोर्ट। और इस तरह से उन्होंने आगे और कहा कि उन्होंने ये कहा कि हमारे पास में, इंडिया के पास में, गवर्नमेंट ऑफ इंडिया के पास में ऐसा कोई ओबीसी का डाटा नहीं कि जिसको देखकर या जिसको बेस बनाकर ओबीसी का शैक्षणिक आरक्षण, ओबीसी का नौकरी का आरक्षण और ओबीसी का राजनीतिक आरक्षण, इसको हम ग्रीन सिग्नल देवे, ऐसी कोई डाटा हमारे पास नहीं है।
कैमरा पर्सन माइकल रामपुरे के साथ क्षितिजा देशमुख, BCN news nagpur.